Welcome to the business studies class. Today we will discuss services of retailers towards consumer. कि रिटेलर कंज्यूमर को क्या क्या सर्विस प्रोवाइड करता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो कंज्यूमर होता है, अल्टीमेट कंज्यूमर, वो डायरेक्टली गुड्स रिटेलर से ख़रीदता है। अगर रिटेलर ना हो सो कंज्यूमर के लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाएगा कि वो होलसेलर से या प्रोड्यूसर से डायरेक्टली गुड्स को ख़रीद पाए। तो let us see how retailer और retailer provides the services to the consumer. क्या क्या वो सर्विसेज प्रोवाइड करता है? First is supply of goods according to the demand. अब रिटेलर के कांटेक्ट में बहुत सारे कस्टमर होते हैं, बहुत सारे कंज्यूमर होते हैं जो प्रोडक्ट खरीदते हैं रिटेलर से, और सबका डिफरेंट टेस्ट होता है, सबकी डिफरेंट लाइकिंग होती है। तो सभी कंज्यूमर को अपनी लाइकिंग के अकॉर्डिंग, अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग गुड्स रिटेलर से मिल जाती हैं, क्योंकि रिटेलर क्या करता है, कंज्यूमर के टेस्ट के अकॉर्डिंग, उनके डिमांड के अकॉर्डिंग ही गुड्स खरीदता है होलसेलर से, ताकि कंज्यूमर की नीड्स को सेटिस्फाई किया जा सके, उन्हें टाइमली जो प्रोडक्ट, जैसा प्रोडक्ट उन्हें चाहिए वो अवेलेबल करवाया जा सके। तो रिटेलर की वजह से ही कंज्यूमर को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट अवेलेबल हो पाता है। Second is facility of purchase on credit. वैसे तो रिटेलर की जो सेल्स होती हैं वो कैश सेल ही होती है, बट क्योंकि रिटेलर कंज्यूमर के डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है, उसके अच्छे पर्सनल रिलेशंस बन जाते हैं कस्टमर के साथ, तो उसे कुछ कस्टमर को क्रेडिट फैसिलिटी भी देनी पड़ती है। तो उसकी कुछ सेल्स क्रेडिट सेल्स भी होती हैं। तो इस तरह से कुछ कस्टमर जो क्रेडिट फैसिलिटी अवेल करना चाहते हैं उन्हें क्रेडिट फैसिलिटी भी मिल जाती है। Next, home delivery of goods. आजकल तो रिटेलर जो हैं वो होम डिलीवरी भी देते हैं गुड्स की, कि अगर किसी कोई जान रिटेलर की शॉप पर ना जाकर by sitting at home wants to purchase the goods, so it is also possible कि अगर कोई रिटेलर की शॉप पर ना जाकर गुड्स घर बैठे ही खरीदना चाहता है तो कैसे खरीद सकता है? रिटेलर ये सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है अपने कंज्यूमर को। तो रिटेलर का कोई एम्प्लॉय कस्टमर के घर जाता है, ऑर्डर लेता है और बाद में उसके ऑर्डर के अकॉर्डिंग गुड्स पैक करके उसके कस्टमर के पास पहुंचा दी जाती हैं। तो आजकल तो ये बहुत ट्रेंड में है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया है सिस्टम भी। इवन जो स्मॉल रिटेलर्स हैं वो भी आजकल होम डिलीवरी ऑफ गुड्स देने लग गए हैं। तो इससे भी कंज्यूमर क्या करता है, कंज्यूमर के लिए बहुत कन्वीनियंट रहता है कि उसे घर बैठे ही गुड्स अवेलेबल हो जाती हैं, उसे इवन जाना ही नहीं पड़ता। और आज आजकल तो जैसे कोरोना चल रहा है, कोविड नाइन्टीन के कि इसमें हर कोई चाहता है कि हमें घर से बाहर ना निकलना पड़े, हमें घर बैठे ही गुड्स अवेलेबल हो जाए। तो रिटेलर गुड्स की होम डिलीवरी भी की फैसिलिटी भी देता है। Next is no fear of cheating. अब जो कंज्यूमर होता है वो अपनी डेली रूटीन के प्रोडक्ट रिटेलर से खरीदता है and he purchase it again and again, बार बार खरीदता है। तो जो रिटेलर और कंज्यूमर हैं वो दूसरे के हमेशा डायरेक्ट कांटेक्ट में रहते हैं और उनके बीच अच्छे रिलेशन होते हैं, अच्छे फ्रेंडली टर्म्स होते हैं। तो इसीलिए कंज्यूमर का रिटेलर के ऊपर ट्रस्ट भी ज़्यादा होता है और उसे कभी नहीं लगता कि रिटेलर उसके साथ चीटिंग करेगा। और बाई चांस अगर रिटेलर कोई ऐसा प्रोडक्ट कंज्यूमर को सेल भी कर देता है जिसमें कोई डिफेक्ट है, तो वो उसे वापस लेने में भी कोई टाइम नहीं लगाता, उसे जल्दी से वो क्या कर देता है, रिप्लेस कर देता है। तो इस तरह से कंज्यूमर को चीटिंग का भी कोई डर नहीं रहता कि कंज्यूम कंज्यूमर रिटेलर कंज्यूमर के साथ कोई चीटिंग करेगा। वो उसे हमेशा वो हमेशा ट्रस्ट करता है रिटेलर के ऊपर कि उसे हमेशा अच्छा प्रोडक्ट ही रिटेलर से मिल पाएगा। Next is supply of fresh goods. कुछ प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो कंज्यूमर फ्रेश ही खरीदना चाहता है, जैसे फ्रूट्स है, वेजिटेबल है, मिल्क है, तो रिटेलर ये इजीली अवेलेबल कराता है और फ्रेश ही अवेलेबल करवाता है। और ये नहीं है कि जो इस तरह के प्रोडक्ट है, जो पेरिशेबल प्रोडक्ट है, वही फ्रेश अवेलेबल कराता है, और तरह के प्रोडक्ट भी होते हैं वो भी कंज्यूमर फ्रेश प्रोडक्ट ही अवेलेबल करवाता है, क्योंकि जो रिटेलर होता है वो स्मॉल क्वांटिटी में गुड्स परचेज़ करता है। जैसे ही उसका स्टॉक ख़त्म हो जाता है, नया स्टॉक वो परचेज़ कर लेता है होलसेलर से। इस तरह से कंज्यूमर को हमेशा फ्रेश गुड्स ही फ्रेश गुड्स अवेलेबल हो जाती हैं रिटेलर से। Next is stock of goods of every season. अब जैसे ही सीज़न चेंज होता है तो कुछ गुड्स होते हैं उनकी कंज्यूमर डिमांड करता है। जैसे अगर समर सीज़न है तो कंज्यूमर कॉटन क्लोथ्स की डिमांड करता है, और अगर विंटर सीज़न है तो कंज्यूमर वुलन क्लोथ्स की डिमांड करता है। तो रिटेलर सीज़न के अकॉर्डिंग गुड्स कंज्यूमर को अवेलेबल करवाता है। Next is free services. इसके साथ साथ रिटेलर कई तरह की सर्विसेज अवेलेबल करवाता है कस्टमर को फ्री ऑफ कॉस्ट। जैसे कोई अगर प्रोडक्ट ख़रीदने के बाद ख़राब हो जाता है तो वो उसे रिप्लेस कर देता है या उसकी फ्री ऑफ कॉस्ट रिपेयर कराने करवा देता है। ठीक है, तो जैसे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट होते हैं या स्विंग मशीन है, इस तरह की चीज़ें हैं, उस केस में ये फैसिलिटी हॉल्स रिटेलर कंज्यूमर को देता है। Next is close relation with the consumer. Retailer और कस्टमर के बीच में क्लोज रिलेशन होता है, डायरेक्ट कांटेक्ट होता है। जैसे स्ट्रीट हॉकर्स हैं, पैडलर्स हैं, जो गली गली घूमकर या अलग अलग जगहों पर जाकर, प्लेसेस पर जाकर अपनी गुड्स सेल करते हैं। जैसे वेजिटेबल सेलर्स हैं जिनकी फ़िक्स शॉप नहीं होती, या फ्रूट सेलर्स हैं, आइसक्रीम सेलर्स हैं, ठीक है, जो इस तरह के प्रोडक्ट सेल करते हैं, जिनका कोई फिक्स सेलिंग पॉइंट नहीं होता, जो अलग अलग जगह घूम घूम कर क्या करते हैं, सामान बेचते हैं, वो भी क्या है, रिटेलर्स ही हैं, स्मॉल रिटेलर्स हैं वो भी। तो उनका भी क्या होता है, कस्टमर के साथ क्लोज कांटेक्ट होता है। वो जब भी आएँगे तो अपना इंडिकेशन देंगे आने का कि अगर आपको उनसे गुड्स, कुछ गुड्स खरीदनी है ताकि आप उनसे ख़रीद सकें। तो इस तरह से वो कंज्यूमर के साथ जो रिटेलर हैं, चाहे वो उनकी फ़िक्स शॉप है या वो अलग अलग जगह पर घूम कर क्या कर रहे हैं, अपना सामान कंज्यूमर को बेच रहे हैं, तो वो हर तरह से, हर तरह के जो रिटेलर हैं कंज्यूमर के साथ डायरेक्ट और क्लोज रिलेशन उनका होता है, जिससे रिटेलर को भी बेनिफिट मिलता है और कंज्यूमर को भी बेनिफिट मिलता है। अब कंज्यूमर को क्या बेनिफिट मिलता है, जब भी उन्हें गुड्स चाहिए होती है उन्हें इजीली अवेलेबल हो जाती हैं, क्योंकि जो कंज्यूमर डायरेक्ट कांटेक्ट में रहते हैं, रूटीन में उनसे प्रोडक्ट खरीदते रहते हैं, रेगुलरली खरीदते हैं, तो उन्हें प्रेफरेंस भी ज़्यादा दी जाती है, ठीक है। और रिटेलर को क्या फ़ायदा होता है, रिटेलर को क्या, रिटेलर की इंक्रीज, सेल इंक्रीज होती है इससे, क्योंकि कंज्यूमर उनसे गुड्स बार बार खरीदेगा अगर वो उसकी सर्विसेज से सेटिस्फाइड है। Next is increase in customer knowledge. अब रिटेलर क्या करता है, नए नए प्रोडक्ट के बारे में कंज्यूमर को इन्फॉर्मेशन देता रहता है। अगर प्राइजेज़ में कोई चेंज होने वाला है, कोई नया प्रोडक्ट आने वाला है, तो उसके बारे में भी कंज्यूमर को बताता है। जैसे मान लिया वेजिटेबल सेलर है, अगर किसी वेजिटेबल के प्राइजेस बढ़ने वाले तो कहता है कि इतने खरीद कर रख लो, अब इसके प्राइजेस चेंज हो जाएँगे, इंक्रीज़ हो जाएगा। जैसे अनियन है, टमाटो है, इनके प्राइजेस में कई बार बहुत ज़्यादा चेंजेस हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा प्राइजेस बढ़ जाते हैं इनके। तो वो क्या करता है, अपने कंज्यूमर को ये कहकर कि अब प्राइजेस बढ़ने वाले हैं, प्राइजेस के बारे में भी उनको इन्फॉर्मेशन देता है कि प्राइजेस अब कभी भी बढ़ सकते हैं, और उन्हें ये भी एडवाइस दे रहा है कि प्रोडक्ट को क्या कर लें, वो ज़्यादा क्वांटिटी में ख़रीद कर स्टॉक कर लें, नहीं तो फिर ज़्यादा प्राइजेस पर प्रोडक्ट ख़रीदना पड़ेगा उन्हें। तो इस तरह से इन्फॉर्मेशन देकर डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट की और प्राइजेस की वो कस्टमर की नॉलेज को अपडेट करते रहते हैं। Next is free advice.
रिटेलर अपने कंज्यूमर को फ्री एडवाइस भी देते हैं। जैसे अगर कंज्यूमर को समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा प्रोडक्ट उसको सूट करेगा, ठीक है, जैसे हम फेस क्रीम कोई कंज्यूमर खरीदने जाता है, उसे नहीं समझ में आ रहा कि कौन से ब्रांड का प्रोडक्ट वो ख़रीदे, ठीक है, तो रिटेलर उसकी हेल्प करता है कि उसे कौन सा सूट करेगा, ठीक है, कि ड्राई स्किन है तो ये वाला यूज़ करना चाहिए, ऑयली स्किन है तो ये वाली क्रीम यूज़ करनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से रिटेलर हर तरह से कंज्यूमर की हेल्प करता है प्रोडक्ट को चूज़ करने में अपनी एडवाइस देकर। तो all these are the services provided by the retailer to the consumer.